दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो कि अपनी स्किल को नेक्स्ट लेवल पर लेके जाते हैं और एक स्किल को डबलफ करने में कितना ज्यादा समय लगता है यह तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि किसी भी चीज में एक्सपरड बनने के लिए आपको मेहनत तो बहुत करनी पड़ती है तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दुनिया की कुछ ऐसी वीडियो क्लिप्स दिखाऊंगा जिन वीडियो में लोग अपनी स्किल्स को नेक्स्ट लेवल पर लेके गए हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो को गैस हमारे बाल कितने ज्यादा स्ट्रॉंग होते हैं इसके भार में तो आप में से सायद ही किसी को पता होगा हमारे बाल इतने ज्यादा स्ट्रॉंग होते हैं कि यह 400 गिलो तक का वेट जहिल सकते हैं लेकिन कि आप अपने बालों को रस्ती में बांद कर कुछ इस तरह से लटक सकते हैं क्या ऐसा सायद ही कोई कर पाएगा क्योंकि इस तरह का स्ट्रॉंट करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा स्किल्स की ज़रूरत होती है और कोई नॉर्मल बेक्ती स्ट्रॉंट को करने की भी कोशिस करेगा तो वो दर्द की वज़े से एसिस्टंट को कर भी नहीं पाएगा क्योंकि आपके बालों के उपर आपके पुरी बॉड़ी का बेट होगा आप लोगोंने पानी के उपर सिप चलती हुई देखियोंगी और तेज स्पीड से बोट भी चलती हुई देखियोंगी लेकिन क्या आपने कभी किसी ब्यक्ति को इस तरह ऐसे पानी के उपर स्लाइड करते हुई देखा है पानी के उपर ऐसे स्लाइड करने के लिए आपको तेज स्पीड की जरूरत होती है जिसके बाद ही आप पानी के उपर ऐसे स्लाइड कर पाओगे दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो कि अपनी ही बोडी को कुछ इस तरह से मोड लेते हैं जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते ऐसे लोगों की बोडी बहुत ही जादा फ्लेक्सिबल भी होती है ऐसा ही कुछ है ये बेक्टी जो कि अपने कंदे को 360 डिग्री तक मोड देता है और मोरने के बाद इस बेक्टी का कंदा ऐसा दिखाई देता है मानो कि ये तूट चुका हो हमारी आखे जो होती है वो नॉर्मल ही हम अपनी आखों को सिर्फ इतना ही खुल सकते हैं और हम अपनी आईबॉल्स को तो अपनी आखों से बाहर निकाल ही नहीं सकते लेकिन ये एक ऐसा बेक्टी है जो कि अपनी आईबॉल्स को भी अपनी आखों से बाहर निकाल लेता है और देखने में ये काफी ज़्यादा डरावना भी लगता है इसी तरह से ये लड़की अपने आखों को कुछ इस तरह से घुमा लेती है मानो कि इसकी आखे ही ना हो आप जब भी जिम जाते होंगे तो अपनी एक्सेस को सिर्फ नॉर्मली ही परफॉर्म करते होंगे लेकिन ये एक ऐसे बेक्ति हैं जो कि दो टायर्स के उपर खड़े होकर अपने पैरों को 180 डिग्री से भी जादा सीधा कर देते हैं हम नॉर्मली जो साइकल चलाते हैं भो कुछ इस तरह की होती है जिसमें दो पही होते हैं और आराम से हमेंसे चला भी लेते हैं लेकिन कुछ लोग इसी साइकल चलाने की स्किल को नेक्स्ट लिवल पर लेके चले जाते हैं और कुछ इस तरह कि सीडियों जैसी साइकल को भी चला लेते हैं लाठी एक ऐसी चीज होती है जो कि आपको बहुत सारी जगां उपर हेल्प करती है लेकिन क्या आप किसी लाठी से कुछ इस तरह का स्टंट परफॉर्म कर सकते हैं आपने सायद इस स्टंट के भारे में पहले कभी सोचा भी नहीं होगा लेकिन कुछ लोग इस हार्डेस्ट स्टंट को भी आराम से परफॉर्म कर देते हैं ये वेक्ति बिस्बॉल इस्टिक को ऐसे घुमाता है जिसे देखकर आप जरूर चौंक जाएंगे दुनिया भर में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो कि अपने निसाना लगाने में बहुत ज़्यादा परफेक्ट होते हैं लेकिन आपने अब से पहले ऐसा निसाने लगाने वाला वेक्ति कभी नहीं देखा होगा ये बहक्ति अपनी गुलेल से पानी की एक भूंद पर भी निसाना लगा देता है इसी तरह से ये लड़की भी अपने गुलेल से ही इन काच की बोटल्स के ढखकन खोल देती है कुछ लोग जिन करते करते अपनी स्किल्स को एतना आगे ले जाते हैं जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं जैसे इसी बेक्टी को देख लीजिए जो कि इस चीज की उपर अपने दोनों हातों से और दोनों पैरों से जंप करता हुआ उपर चलता चला जा रहा है और इसी तरह से ही इस से नीचे भी उतर आता है अब इस तरह की स्टेंड के आप कर सकते हैं अगर कर सकते हैं तो भी मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना हम लोग जब अपने पैंसे कॉपी के उपर गोल सरकल बनाते हैं तो वो गोल तो नहीं बनता है सहिद उसकी जगे कुछ और ही बन जाता है जो कि कुछ लोग अपनी बॉड़ी को इस तरह से तोड मरूड लेते हैं जिसे करने का हम अपने सपने भी भी नहीं सोच सकते जैसे ये ब्यक्ति अपने पैरों के नीचे से ही अपने मुह को निकाल लेता है किसी सीधे पहाड पर आप बिना किसी सपोर्ट के कभी नहीं चड़ पाएंगे लेकिन यहाँ पर ये मौंक बिना किसी चीज का साहर लिए इस सीधे से पहाड पर आराम से शड़ते हुए जा रहे है होटल में काम करने वाला ये ब्यक्ति छे प्लेट्स को एक बार में ही लेके चला जाता है यहाँ पर ये लेडी अपने पैरों से चेयर को ऐसे गुमाती है मानो कि ये कितना ज़्यादा आसान है लेकिन ऐसा इस्टेंट सायद ही कोई कर पायेगा ये ब्यक्ति अपने हाथों में ली हुई इस्टिक को ऐसे गुमाता है मानो कि ये कोई हेलिकॉप्टर का फैन चल रहा हो खाना तो हम सभी लोग खाते हैं लेकिन हम में से ही कुछ लोग गर्म खाना पसंद करते हैं और कुछ लोग ठंडा खाना पसंद करते हैं लेकिन ये बेक्ती एक ऐसे बेक्ती जो कि मात्र 9 सेकंड्स में ही इन सारे के सारे नूडल्स को खा जाता है और इन नूडल्स से निकलने वाले धुए को देखकर आप पैचा सकते हैं कि ये नूडल्स कितने जादा गर्म होंगे लेकिन फिर भी ये बेक्ती इन्हें बड़े आराम से खा जाता है और साथ ही में दो अंडों को भी खा जाता है ऐसे ही ये बेक्ती एपल को बिना हाथ लगाए अपने मुह से पूरा का पूरा एपल खा जाता है बैसे आपको इन सभी next level skills में से सबसे best skill कौन से लगी और क्या आपके अंदर भी कोई ऐसा talent है जिससे आपके अलावा कोई भी नहीं कर सकता अगर ऐसा कोई talent आपके अंदर है तो मुझे नीचे comment करके जरूर बताना तो मिलते हैं एक और नहीं interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए